Shaheen एक इंटरनेशनल स्टार हैं, पहले ओवर में इतने हमेशा घातक साबित होते हैं, वो हवा में वो स्किल है कि बॉल को मूव करा सकता है।
इस बार पहली दफ़ा हुआ है कि पाकिस्तानी क्रिकेटर जैसे Shaheen, शादाब, आजम खान, मोहम्मद Amir यहाँ पे खेल रहे हैं, तो कितना ऐड ऑन हुआ है वैल्यू आईएलटी की?
तो बहुत ऐड ऑन हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं। हम सब जानते हैं Shaheen एक इंटरनेशनल स्टार हैं, जिस तरीके से अपने आप में एक मैच विनर है, उनकी वर्ल्ड ओवर फॉलोइंग इतनी है, पहले ओवर में इतने हमेशा घातक साबित होते हैं, 45 उनके नाम पे टी ट्वेंटी की विकेटें हैं कि पहले ओवर में आके वो एक एक ना एक विकेट चटकाते हैं। यही तो सब देखना चाहते हैं। और जितने भी लोग यहाँ यूएई में काम भी कर रहे हैं, चाहे वो भारत से हैं, पाकिस्तान से, वो प्रेम तो है ना कि एक रिकग्नाइजेबल फेस है, एशिया से आके एक मैच विनर है, स्पोर्ट के जरिए आपको वो एंटरटेन कर रहा है, तो वो और लोगों को जोड़ रहा है।
सर, Amir और Shaheen दोनों को आपने देखा यहाँ पे, बड़ा इनका क्रेज रहा कि दोनों को इकट्ठे खेलना चाहिए, पाकिस्तान टीम में एक बॉलर नहीं है, Amir रिटायर हो चुके हैं, मगर करंट फॉर्म को देखें तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आपको कौन से बेहतर लगे?
देखिए, ये एक पर्सनल वो होता है, मुझे लगा कि शायद Shaheen के पास नया बॉल में ना वो हवा में वो स्किल है कि बॉल को मूव करा सकता है। पेस इस फॉर्मेट में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ना पेस आपको शायद एक आधा बॉल या एक आधा बैट्समैन को तंग करेगी, लेकिन चाहे पेस में थोड़ी सी कटौती हो लेकिन हवा में कुछ शरारत करती है ना, वो बैट्समैन को ज्यादा परेशान करती है।
कि आज इंडिया हारा हैदराबाद में इंग्लैंड के खिलाफ, तीन दिन देखा जाए तो इंडिया का पलड़ा भारी था, मगर एकदम कैसा हुआ कि स्पिन ट्रैक के ऊपर ही फिसला इंडियन बल्लेबाज।
हम्म। देखिए, मजे की बात यही है ना, कोई गारंटीज नहीं होती स्पोर्ट में, आप सब तैयारी करके आते हैं और खासतौर से टेस्ट क्रिकेट, टेस्ट क्रिकेट में सिर्फ पहली इनिंग नहीं, टेस्ट क्रिकेट में दूसरी इनिंग ज़्यादा महत्वपूर्ण रहती है क्योंकि वो आपको हराती है या जिताती है। जिस तरीके से आपको वो इनिंग याद होगी वीवीएस लक्ष्मण की 160 ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फॉलो ऑन करने के बाद वो टेस्ट मैच जीता, तो यही तो मजा है स्पोर्ट का। आप इतिहास रचते हैं और उतार चढ़ाव चलता रहेगा। अब यहाँ से भारतीय टीम कमबैक करेगी, उसमें अपने आप में मजा होगा, लेकिन एक शॉर्ट इन the arm है कि आपको घर में आके एक युवा टीम आपको अपने घर में आके हरा रही है, तो मुझे लगता है कि भारतीय टीम रोहित और उनकी सेना बाउंस बैक करना जानती है।
अगर फाइनेंस वाइज देखा जाए तो आईपीएल के बाद शायद सबसे ज़्यादा आईएलटी ही पे कर रहा है, उसके बाद शायद पीएसएल या बाकी लीग्स आती हैं, तो आपको लगता है कि कमिंग ईयर्स में ये कॉम्पिटिटिव हो जाएगी आईपीएल और पीएसएल के भी?
आने वाले समय में देखिए क्रिकेट का स्तर बढ़ रहा है, आपके पास अंतर्राष्ट्रीय स्तर के और प्लेयर्स जो हैं वो जुड़ते चले जा रहे हैं। पिछले सीजन से इस सीजन में आप क्रिकेट का वो एक स्तर देख लीजिए कितना फर्क हो गया। क्रिकेट अच्छी रहेगी, वो कहते हैं ना पैसा तो अपने आप में आता रहेगा, और कोई भी खिलाड़ी यहाँ पे भी आके ना अंत में वो पैसे के लिए नहीं खेल रहा, वो जुनून के लिए खेल रहा है कि मैंने जाके अपना नाम कमाना है। यूएई में आके अच्छा प्रदर्शन करना वो अपने आप में एक मजा है। और खासतौर से शारजाह का ये मैदान है, ये तो एक ऐतिहासिक मैदान है। जब भी हम लोग इस गेट से आते हैं ना, अपनी पुरानी यादें जो है ना वो ताज़ा हो जाती है।
जी जी सही। Sir last question, Shaheen Afridi का आपने जिक्र किया, आपने 99 2000 में पाकिस्तानी टीम के साथ आप खेले हुए हैं, वो बॉलिंग अटैक बहुत से लोग पहले कंपैरिजन करते थे कि पाकिस्तान के Shaheen, नसीम, हारिस एक अच्छा बॉलिंग अटैक है, मगर कहाँ पे कमी रह गई कि एक बड़ा इवेंट आईसीसी का आया, फिर एशिया कप आया, तो थोड़ा पोल खुला के पाकिस्तान की बॉलिंग अटैक वैसी नहीं है जैसे हम समझ रहे थे।
देखिए, फॉर्म का बहुत कुछ होता है। अगर आप क्रिकेट में 11 खिलाड़ी देखते हैं ना, अगर आप 6 बल्लेबाज खिला रहे हैं और 5 गेंदबाज खिला रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि 5 के 5 आपको विकेट चटकाते हैं। उस दिन पे कौन से बॉलर का कितना अच्छा रिदम चल रहा है वो आपको मैचेस जिताता है। और कहते हैं ना, class is permanent, form is temporary, तो उतार चढ़ाव फॉर्म में चलता रहता है। ये तो मजा स्पोर्ट की, क्योंकि आप अंत में क्या होता है स्पोर्ट में, आप जाके फैसला लेते हैं, आपने बॉल डाला, उसे दो ही चीजें होती हैं, या आपको विकेट मिलेगी या चौका मिलता है। अगर विकेट नहीं मिलती तो आप वापस जाते रन पे, उसी इंटेंसिटी के साथ आप आके बॉलिंग करते हैं। अगर आपको उस दिन वो 4 ओवर में 40 रन या 50 रन भी पड़ जाते हैं, आप वापस जाते हैं, आप पर बैठ के रियलाइज करते हैं यार आज क्या हुआ, क्या चीजें मैं सुधार सकता हूँ, वही चीजें आप नेट प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन उस इंटेंसिटी को वापस अगले मैच में लेके आते हैं। तो फॉर्म ऊपर नीचे चलता रहता है।